हेलो गाइस, कैसे हो सब बच्चों को नमस्ते। सो डे 13 के अंदर आपका स्वागत है। ठीक है, एक बार मैं भी चेक कर लूँ कि हम लोग लाइव आए हैं कि अभी तक नहीं आए। मैं बहुत टाइम से कोशिश कर रही हूँ। जी हाँ, बिल्कुल लाइव आ चुके हैं। ओके, तो चलिए बच्चा, क्लास को बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं और आज हमारा लास्ट टॉपिक रहने वाला है जी नेटवर्किंग के अंदर का। सबको नमस्ते, सबको नमस्ते, सबको नमस्ते। ओके, तो आप लोग एक बार क्लास को ज़रूर शेयर करके आ जाओ सारे बच्चे जा कर के। हम भी लिख देते हैं जी I am live. सो जितने भी बच्चे क्लास के अंदर हैं सबको नमस्कार। एंड हम लोग डे 13 के साथ में आज अपनी कक्षा की शुरुआत करने वाले हैं बिल्कुल। सो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। यस हर्ष, बिल्कुल हाँ। इवन मतलब लाइव के अलावा बच्चे ज़्यादा देखते हैं, मतलब लाइव के बाद में मैं देखती हूँ कि व्यूज़ जो है बच्चों के, है ना। यस, हाय सबको नमस्ते। चलिए बच्चा, अब हम कक्षा को बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं। देखिए, मेरा नाम है Lovejeet Arora. बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको नहीं पता होगा, कोई बात नहीं, बता देते हैं। तो बच्चा, हम 11th और 12th को इंफॉर्मेटिक प्रैक्टिसेस और Computer Science पढ़ा रहे हैं जी, ठीक है। तो CS और IP, ये दो टॉपिक्स जो आप लोग जो आपके सब्जेक्ट्स हैं ये मैं पढ़ाती हूँ। BC और MCA holder, 5+ teaching experience, ठीक है। तो चलिए अब आज की इस कक्षा के अंदर क्या होने वाला है। आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं किसकी, नेटवर्किंग की। और आज ये हमारा डे 13 है। जितने बच्चे आज पहली बार आए हैं तो सब बच्चों को एक चीज़ बता दें कि हम लोग 15 डे प्लेज कर रहे हैं और कल वाली क्लास जो हमारी दो बची हुई क्लास है उसमें से हमारे पास में 14 और 15 जो हमारा डे होगा उन दिनों में हम लोग PYQs करने वाले हैं। सो ज़रूर आना उन क्लासेस के अंदर भी, ठीक है। ये Computer Science की है, इंफॉर्मेटिक्स की 2:30 बजे चल रही है क्लास, ठीक है। Unacademy 11th and 12th, कौन सा Unacademy commerce 11th and 12th वाले के ऊपर इंफॉर्मेटिक्स की क्लासेस, ठीक है। वैसे तुम इसको भी देख सकते हो क्योंकि सेम टॉपिक आपके पास में IP के अंदर भी है।
ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि इसी चैनल का जो टेलीग्राम चैनल है तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, कर सकते नहीं, आपको करना है, क्योंकि इसमें आपको सारी क्लासेस के लिंक हैं जो मिल जाएंगे जो इस चैनल के ऊपर होंगी। अब यहाँ पर मेरा कॉमर्स का जो चैनल है जिसके ऊपर मैं आपको इन्फॉर्मेटिक्स पढ़ाती हूँ, आईपी पढ़ाती हूँ, तो उसका टेलीग्राम भी आप ज्वाइन कर लो, ताकि आपको मेरी सारी क्लासेस के नोटिफिकेशन जो आपको यूट्यूब से तो मिल ही रहे हैं वहाँ से भी आपको मिल जाए। तो जो भी कोई इन्फॉर्मेशन भी होगी वो भी आपको दे दी जाएगी वहाँ पर, है ना। तो देखिए अब बच्चा आपको यहाँ पर एडवाइस करेंगे, जैसे आप मेरी यूट्यूब क्लास के अंदर आ रहे हो तो मैं आपको यहाँ पर बिल्कुल एडवाइस करूँगी कि आप मेरी प्लस क्लास भी है जो ज्वाइन करके देखो। एंड बिल्कुल प्लस क्लासेस जितनी भी होती हैं लाइव होती हैं, weekly test, unlimited access, structured way में कोर्सेज, आइकॉनिक की अगर बात करेंगे तो उसके अंदर प्लस सारा इंक्लूड रहेगा, बट ये सारी चीज़ें बच्चा जी इसके अंदर और ज़्यादा ऐड हो जाती हैं, ठीक है। अब मैं अगर अपने कोर्सेज की बात करूं तो हम लोग यहाँ पर प्रॉपर एक वर्कशीट के साथ में प्रॉपर प्रैक्टिस क्वेश्चंस और रेगुलर क्लासेस, MCQs, ये सारी चीज़ें आपको प्लस के ऊपर जा कर के देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो जो बच्चे ऑलरेडी प्लस में हैं उनको ये चीज़ें पता हैं। अभी कुछ स्टार्ट नहीं किया तो बिल्कुल मैं आपको यहाँ पर बहुत अच्छी चीज़ बताऊंगी, अगर आपने कुछ स्टार्ट नहीं किया कोई बात नहीं, ठीक है, कर दोगे स्टार्ट, है ना। चलिए अभी देखो मेरे अपकमिंग बैचेस जो प्लस के ऊपर हैं, हम लोग पैंडास करने वाले हैं जी, हम लोग पाइथन रिवीजन टूर करने वाले हैं, हम लोग टेक्स्ट फाइल करने वाले हैं, हम लोग सैम्पल पेपर के ऊपर जो हमारे बोर्ड के बच्चे अभी एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो मैं आप लोगों के लिए भी जो है कोर्स लेकर के आ रही हूँ जो हमारा सैम्पल पेपर वगैरह के ऊपर होगा, जो कि हमारा चल भी रहा है अगर हम बात करें तो, ठीक है। तो ये हमारा नेक्स्ट मंथ का बच्चा बिल्कुल हमारा टारगेट रहेगा। एंड अगर आप और मैं यहाँ पर बात करें स्पेशल क्लासेस को लेकर के, तो देखिए स्पेशल क्लास होती है मेरी रोज़ शाम को 5:30 बजे, जैसे अभी 5:30 क्लास ख़त्म हुई है 6:30, और फिर 9:45 पर, गलत लिखा 6:45 नहीं 9:45 पर, ठीक है। तो ये मेरी डेली क्लासेस का टाइम टेबल है। अगर बच्चा हम अप्रैल मंथ की बात करें तो अप्रैल के अंदर ये सारे प्लस कोर्सेज आप बच्चों को देखने को मिले थे। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे एंड प्लस और आइकॉनिक की बात करते हैं। और प्लस और आइकॉनिक जैसे आप लोगे ना तो ऐसा पेज ओपन होगा। अब आपको हमारा जो कोड है ना वो यहाँ पर एंटर करना है। मैम ये कोड क्या होता है, क्यों एंटर करना है, अभी बताते हैं। पहले आप बैचेस सुनो। तो ये सारे के सारे बैचेस आप लोगों के हैं जो मेरे बैचेस के अलावा भी आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि आपके सारे सब्जेक्ट्स। कम्युनिटी टैब की बात कर लो तो कम्युनिटी टैब के ऊपर आपको सारे नोटिफिकेशन, जितने भी हमारे अपकमिंग क्लासेस के जो नोटिफिकेशंस या जो भी मैं लिंक भेजती हूँ यहाँ पर भेजती हूँ, आपके जितने भी नोट्स हैं या फिर जो भी वर्कशीट्स वगैरह, जैसे देखो ये मैंने सुपर 40 क्वेश्चंस पैंडास के भेजे हैं, वर्कशीट्स भेजी हैं, 21 नंबर वर्कशीट, ये SQL की वर्कशीट है, ठीक है, ये 20 नंबर वर्कशीट्स आपको भेजी थी, राइट। चलिए अब मैं आपको यहाँ पर जो बच्चे कह रहे हैं ना कि मैम हमने पढ़ा ही नहीं है, ठीक है, जो बच्चे कह रहे हैं हमने पढ़ा ही नहीं है, हाँ, और जो बच्चे कह रहे हैं कि मैम सैम्पल पेपर भी बता दो, है ना, सैम्पल पेपर सीरीज़, मैं उन बच्चों को यहाँ पर एक चीज़ बोलूँगी, आपके पास में एक लाइफ चेंजिंग अपॉर्चुनिटी जो शायद आपको पता भी होगी और शायद आप इसके बारे में सोच भी रहे होंगे, ठीक है, कि हम इसको ज्वाइन करें कि ना करें, क्या है, कईयों को इसके बारे में पता भी होगा, कईयों ने तो एक मिनट भी नहीं लगाया होगा, क्योंकि जो बच्चे हमें यूट्यूब पर देख रहे थे, जो बच्चे स्पेशल क्लास पर देख रहे थे, वो सिर्फ 23 तारीख की रात का वेट कर रहे थे कि कब 22 तारीख के बाद 12:01 हो और कब हम लोग Unacademy प्लस ज्वाइन करें। तो जो बच्चे अभी सोच रहे हैं, जिनको पता नहीं है, तो मैं उनको बता दूं, तो आपकी ये लाइफ चेंजिंग अपॉर्चुनिटीज़ के अंदर से एक अपॉर्चुनिटी है। सो यहाँ पर क्या होगा, आप 45 डेज हमारे साथ प्लस के ऊपर जुड़ेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्या है, 299 का सब्सक्रिप्शन जो कि आपको मिल रहा है, ये सारी कैटेगरीज और क्लासेस आपके सामने लिखी हैं। 23 से 30 तक इसकी लास्ट डेट है। अब लाइफ चेंजिंग अपॉर्चुनिटी अभी तक आपको ये चीज़ पता चल गई। अब मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी कि Unacademy के ऊपर बच्चा 20% ऑफ चल रहा है। कितना? 20% ऑफ। तो जैसे ही आप 299 का सब्सक्रिप्शन खरीदने जाओगे और आप इस प्यारे से कोड को एंटर करोगे, क्योंकि अपने आप में कह रहा है ना अलाइव, सो LA live, ये कोड जैसे ही आप एंटर करोगे तो आपको तुरंत 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये जो 299 वाला सब्सक्रिप्शन है ये आपको 239 के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। तो यानी कि आप 45 डेज के लिए हमारे साथ में जुड़ जाओगे, कहाँ पर? Unacademy प्लस के ऊपर, ठीक है। तो जो बच्चे यहाँ पर कह रहे हैं कि बिल्कुल मैम हमने कुछ नहीं पढ़ा है, तो that is the life changing opportunity for you, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हर कैटेगरी के लिए, अगर आप CUET वगैरह की प्रिपरेशन भी कर रहे हो, अगर आप जेई के अंदर भी ये वैसे ही ऑफर चल रहा है 299 वाला भी, है ना, और अगर आप फाउंडेशन वगैरह की तैयारी कर रहे हो तो सबके अंदर देखो आपके पास में 20% डिस्काउंट है। तो देखो अगर आप यहाँ पर बात करते हो अपने CBSE 6 to 12 की, तो यहाँ पर ये प्राइस इसके हैं, ये प्राइस इसके हैं, ये प्राइस, ये प्राइस, मतलब ये मंथ लिखे हुए हैं उनके पुराने प्राइस, और ये 20% का डिस्काउंट मिल रहा है। और मिलेगा किसके बाद में? इस कोड को अप्लाई करने के बाद में, ठीक है। तो ये LA live code जो आप यूज़ करेंगे, इसके बाद आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा। सो अगर आप सीधा 12 मंथ 24 मंथ ले रहे हैं, यानी कि आप अभी एंटर हुए हैं, तो आप 20% ऑफर यूज़ कर सकते हो। आप यहाँ पर 45 डेज़ के लिए Unacademy प्लस ज्वाइन कर सकते हो। तो देखिए ये अपॉर्चुनिटी, ये मौका, बिल्कुल कभी कभी ऐसे मौके मिलते हैं जो ज़िंदगी में कभी बार बार नहीं आते, ये उनमें से एक है। सो 239 में आपको ये सब्सक्रिप्शन है जो मिल जाएगा, 20% डिस्काउंट इस कोड का यूज़ करते हुए, जो कि यहाँ पर भी लिख दें, ठीक है। अब चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज की इस कक्षा को।
हाय सब बच्चों को नमस्ते। सब बच्चे एक बार इस कक्षा को शेयर करके आ जाओ। देखो अभी जो ब्लू कलर का ऊपर लिखा है ये मेरी प्रोफाइल का लिंक है, ये वाला, ठीक है। सो यहाँ पर आप क्या करोगे, मेरी प्रोफाइल पर जाओगे तो यहाँ पर फॉलो वाले बटन पर क्लिक करके आप हमारी क्लास को फॉलो करेंगे, ठीक है, हमारी प्रोफाइल को फॉलो करेंगे, ठीक है। ओके, सो डे 13 के अंदर आपका स्वागत है। स्टार्ट करते हैं। कौन कौन बच्चा है जो सच में रेडी है? चलिए अब मैम ये क्या डायग्राम आप हमें दिखा रहे हो, इस डायग्राम का क्या मतलब है यहाँ पर? देखिए हम यहाँ पर बात कर रहे हैं किसकी, हमारी पूरी अर्थ की, ठीक है। क्या हो रहा है जी, हमारी पूरी अर्थ ऑफ कोर्स कुछ बहुत सारे रूल्स हैं, है ना। जैसे हम अपनी कंट्री की बात कर लें, हमारी कंट्री में बहुत सारे रूल्स हैं। हमारे घर की बात कर लें, हमारे घर में बहुत सारे रूल्स हैं। भाई खाना खाना है चुप रह के, ये करना है वो करना है, ऐसे करके वैसे करके। सड़क में चलते हैं तो हमें रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। हम स्कूल के अंदर जाते हैं तो हमें स्कूल में भी जो है रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। हम कहीं पर भी जाएंगे तो वहाँ के अपने रूल्स हैं जो हमें फॉलो करने होंगे। क्यों? क्योंकि सारी चीज़ें सिस्टमेटिकल वे के अंदर चलती जाएं। जैसे मेरे को यहाँ पर पहुँचना है और यहाँ से बीच में अब सड़क है यहाँ पर, ठीक है, तो अब सड़क के अंदर चलने के भी रूल हैं। ऐसा तो नहीं है कि तुम सड़क के बीचों बीच चलोगे, नहीं चलोगे। तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट साइड से चलेंगे, जब वापस आएंगे तो राइट साइड से ऐसे वापस आ जाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि हम बीच बीच में चलेंगे। तो यानी कि अगर हम ऐसा करते हैं कि भाई बीच में चलेंगे तो नुकसान किसको होगा, हमें ही होगा, हम शायद डेस्टिनेशन तक पहुंच ही ना पाए। तो वही चीज़ यहाँ पर मैं आपको बता रही हूँ। क्या मैंने आपको थोड़ी सी पहचान दे दी कि रूल्स क्या होते हैं। अब हम अगर यूज़ करना चाहते हैं क्या, बिल्कुल इंटरनेट, यानी कि मेरा जो डेटा है यहाँ से यहाँ जाए, मैं इन दोनों कंप्यूटर्स के बीच में एक कनेक्शन इस्टेब्लिश करने के बारे में सोच रही हूँ। मतलब मैं करना चाहती हूँ इन दोनों कंप्यूटर्स के बीच में एक कनेक्शन इस्टेब्लिश, मैं कोई भी डेटा आदान प्रदान यानी कि भेजना और रिसीव करना चाहती हूँ। तो यहाँ पर ये डायरेक्टली नहीं कर सकते। क्या होगा, इनको कुछ रूल्स, कुछ दायरों में रह करके ये चीज़ें करनी होंगी। यानी कि यहाँ पर हमारे पास में यूज़ होते हैं नेटवर्क के ऊपर इसके अपने रूल्स, उन रूल्स को ही बोला जाता है जी क्या, प्रोटोकॉल्स यहाँ पर, ठीक है। मेरे ख्याल से बहुत इजी तरीके से ये चीज़ आपके दिमाग में फिट हो गई होगी। रूल्स जो कि एप्लीकेबल होते हैं नेटवर्क्स के ऊपर, जब हम एक जगह से दूसरी जगह कोई भी डेटा ट्रांसफ़र करते हैं, जब हमने एक कंप्यूटर को दूसरे कंप्यूटर से कम्युनिकेट करना है, हम कोई भी फाइल भेजते हैं किसी और को, किसी की फाइल हम खुद रिसीव करते हैं, हमें इंटरनेट से किसी के साथ में वीडियो कॉल करनी है, कोई हमें वीडियो कॉल कर रहा है, हम उसको फाइल भेज रहे हैं, वो हमें फाइल भेज रहा है।
तो जब भी हम इंटरनेट के ऊपर जो भी चीज़ें कर रहे हैं तो उसमें अलग अलग सब जगह रूल्स हैं जो लगे हुए हैं, यानी कि अलग अलग प्रोटोकॉल्स का यूज़ हो रहा है। जैसे सड़क पर चलने के अपने रूल्स हैं, हमारे घर पे हमारे कुछ अपने रूल हैं, हमारे स्कूल में हमारे कुछ अलग रूल्स हैं, तो यानी कि हर काम के अपने अलग अलग प्रोटोकॉल्स हैं। तो चलिए अब इस डेफिनेशन का एक प्रीफेस जो आपके दिमाग में बन चुका है, जो कि बनना बहुत ही ज़रूरी है। हाँ देखो हर्ष, अगर मैं तुम्हें बताऊं बच्चा, देखो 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 देखो, नेटवर्किंग की जितनी भी चिंता है ना वो मैं तुम्हारी 1 मिनट में दूर कर दूंगी। देखो नेटवर्किंग कितने नंबर का है मैम? 10 नंबर का नेटवर्किंग है। अब 10 नंबर में से 1 नंबर की क्या आती है? 1 नंबर की एब्रीवेशन तुम लोगों को पूछी जाती है, और 5 नंबर का, नहीं नहीं सॉरी <laughs> 4 नंबर का, 4 नंबर का तुम्हें यहाँ पर केस स्टडी पूछा जाता है। टोटल मिलाकर के कितने हो जाते हैं? 5 नंबर। अब पीछे कितने बचे? 5। अब 5 में क्या जान लेंगे क्या, है ना, इसमें क्या हमारी जान लेंगे 5 नंबर के अंदर? तो इतना टफ नहीं आएगा आपका नेटवर्किंग। जो आपने चीज़ें पढ़ी है ना सिर्फ उसी में से पूछेंगे। ऐसा कुछ भी नहीं होगा जो आपसे कुछ ऐसी दुनिया से पूछ लें जो आपकी ना तो बुक में है ना कहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो 5 नंबर के अंदर छोटे छोटे क्वेश्चंस आपको सेक्शन 1 में ही पूछ लिए जाएंगे, 1-2 क्वेश्चंस तो फिर पीछे 3-1 क्वेश्चन बच गए वो आपको मिडल वाले सेक्शन में हो सकता है पूछ लें, राइट। तो आप इसको इस तरीके से एक स्ट्रैटेजी के साथ में पढ़ो। ऐसा नहीं है कि तुम्हें अपने दिन और रातें सिर्फ नेटवर्किंग पर लगानी है। आज ये 10 नंबर का है, उसमें से 1 नंबर तुमने कंप्लीट कर लिया है, 4 नंबर तुम्हें केस स्टडी के अंदर कराने हैं, 5 नंबर का टॉपिक है यहाँ पर, है ना। हाँ, तो अब थोड़ी सी टेंशन दूर लग रही होगी 5 नंबर देखते हुए, ठीक है। तो जो आप पढ़ रहे हो बस उसी को अच्छे से पढ़ते जाओ। फिर मैं लास्ट में तुम लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट्स बता दूंगी, हो सकता है चीज़ें उसके अंदर से भी आ जाएं, ठीक है। तो चलिए अब हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और इन सेट ऑफ रूल्स की अगर बात करते हैं तो अकॉर्डिंग टू your syllabus बच्चा डिस्ट्रीब्यूटिंग या डिस्टर्बिंग क्या लिखना चाहते हो अमित? हाँ बिल्कुल अमित, एक चीज़ बोले, जब हम रास्ते में चलते हैं तो हमारा ध्यान किधर होता है? सामने जहाँ जा रहे हैं वहाँ होता है कि तुम ऐसे रास्ते में मिट्टी, पत्थर, सूखे हुए पत्ते ये देखते जाते हो?
क्या देखते हो बताओ? जब तुम कोई ड्राइविंग करते हो तो तुम सामने सड़क पर देखते हो कि इधर उधर जो ऐसे वो पड़ा होता है कचरा उसकी तरफ देखते हो? तो यहाँ पर हमारा जो मेन डेस्टिनेशन है वो क्या है, मतलब मेन जो हमारा मुद्दा है वो क्या है? क्लास, पढ़ना, बिल्कुल। तो हम वहीं पर ध्यान लगाएं ना, मैं और आप, ठीक है। हाँ, तो चीज़ें और ज़िंदगी इजी है, ठीक है। तो अगर कुछ लोग डिस्टर्ब वाले भी हैं तो हमारे पास में दूसरे तरीके हैं, ठीक है, हमारे पास में दूसरे तरीके हैं, ठीक है। बस अपने आप को शांत रखना, ठीक है, अपने आप को सिर्फ मोटिवेटेड रखना है, है ना। चलिए अब क्या होगा, TCP/IP, FTP, PPP, full forms बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, POP3, SMTP, ये सारे के सारे क्या हैं? ये सारे के सारे आपके प्रोटोकॉल्स हैं जिनको आपको पढ़ना है। अब मैं अगर आपको बताऊं ना इन प्रोटोकॉल्स को, तो हमने इसको हमने BCA में पढ़ा, इसको फिर हमने MCA के अंदर पढ़ा, तो ये एक प्रॉपर सब्जेक्ट आया था हमारे पास। तो मैं अगर अपने एक्सपीरियंस के साथ में आपको बोलूँ तो इतने बड़े मतलब प्रोटोकॉल का टॉपिक अगर ये है ना, तो आपको सिर्फ इनकी डेफिनेशंस तक ही सीमित रखा गया है आपके 12th computer science के सिलेबस के अंदर। मतलब आपको कुछ भी इसके अंदर और ज़्यादा नॉलेज लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपके पास में सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको सिर्फ इसकी डेफिनेशंस तक ही सिमट करके रहना है, राइट। क्योंकि इनका आगे और भी बहुत यूज़ है कि जैसे OSI वगैरह हम आगे बहुत सारी चीज़ें करेंगे, उन सारी चीज़ों के अंदर एक्चुअली में तुम्हें फील होगा और पता चलेगा कि अच्छा एक्चुअली में ये नेटवर्क इस तरीके से काम कर रहा है। अभी जैसे मैं तुम्हें HTTP बता रही हूँ या FTP बता रही हूँ कि भाई फाइल डाउनलोड अपलोड किया उसके लिए यूज़ हो रहा है, लेकिन उसके आगे भी बहुत सारी चीज़ें होंगी जो आपको धीरे धीरे ऑफकोर्स जैसे आप सब्जेक्ट के लिए डीप होते जाओगे वो समझ आपकी पड़ती जाएगी। अब हम यहाँ पर हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल की बात कर लें। अब इस प्रोटोकॉल के नाम के अंदर ही इसका काम छुपा हुआ है, HTTP, hyper text. अगर आप हाइपर टेक्स्ट की बात कर लो तो यहाँ पर ये हाइपर टेक्स्ट से मतलब क्या है, यानी कि आप बात कर रहे हो जी किसकी, टेक्स्ट की, ग्राफिक्स की, इमेजेस की, साउंड्स की, वीडियोस की, इन सब की। तो होता क्या है कि हम लोग क्या करते हैं, अपना जो ब्राउज़र है ओपन करेंगे, ठीक है। हमने अपना कंप्यूटर लैपटॉप ओपन किया, यहाँ पर हमने इंटरनेट यूज़ करना है तो वेब ब्राउज़र का यूज़ किया, कोई भी क्रोम, एज, कोई भी ओपन किया। अब हमने कुछ भी जो ओपन करना है, मैंने कोई वेबसाइट ओपन करनी है, वेब वेबसाइट ओपन करनी है, तो क्या होगा, मैं अपने ब्राउज़र से ना सर्वर को रिक्वेस्ट करूँगी, ठीक है। अब सर्वर के ऊपर रिक्वेस्ट जाएगी और वहाँ पर हमारी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिनको स्पेस मिला हुआ है, ठीक है। तो वो वेबसाइट्स वहाँ से मेरे पास में वापस जो है यहाँ पर इस जो है आप कह लो एक तरीके से शो हो जाएंगी। कहाँ पर? हमारे ब्राउज़र के ऊपर। तो जब हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं that is HTTP request, और जब हमारे पास में रिस्पॉन्स आ रहा है तो वो HTTP की फॉर्म में HTTP response कहलाता है, ठीक है। तो ये हमारे पास में एक HTTP का एक ओवरव्यू यहाँ पर हो गया, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अब इसके अंदर भी दो चीज़ें होती हैं, एक होता है जी HTTP और दूसरा होता है HTTPS। S से यहाँ पर बिल्कुल मतलब हो गया that is S for security. बच्चा S for security. बात क्या होती है कि जैसे HTTP है, अब इसमें आपने पासवर्ड रखा तो this is ये वाला, लेकिन HTTPS में सिक्योरिटी क्या हो जाती है कि वही पासवर्ड आपका एनक्रिप्ट हो जाता है। एनक्रिप्ट यानी कि एक तरीके से जैसे हम कोड लैंग्वेज में बात नहीं करते कभी कभी, है ना, कभी कभी हमें आइसक्रीम खाने बाहर जाना है तो हमारे मम्मी पापा को पता ना चल जाए तो हम भाई बहनों ने एक कोड बना रखा है, है ना। जब हम <clears throat> करेंगे that means हम वहाँ जा रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, <clears throat> करेंगे तो उधर, जैसे तुम लोग चीटिंग के अंदर कोड वर्ड बनाते हो। खैर वो तो मजाक की बातें रही, बट अगर हम इसी के ऊपर फोकस रहें तो that means कि जो आपका पासवर्ड है ना वो एनक्रिप्ट हो जाएगा, वो एक अलग अलग लैंग्वेज के अंदर बन जाए, मतलब कन्वर्ट हो जाएगा। अब इस एनक्रिप्टेड को ना हैकर्स के लिए बड़ा ही मुश्किल हो जाता है इसको हैक कर पाना, या फिर उसको बहुत ही टाइम लगेगा, कर ही नहीं पाएगा बेसिकली आप कह लो, ठीक है, क्योंकि वो एनक्रिप्ट हो चुका है, ठीक है, एनक्रिप्टेड को ये हैक नहीं कर सकेगा। लेकिन अगर उसके सामने ये डायरेक्ट आपने गुरु 99 लिखा हुआ है तो ये अब इसको हैक कर सकता है, ठीक है। तो ये S लगाने से ये फ़र्क पड़ गया, क्या? सिक्योरिटी, ठीक है। तो कभी कभी आपने देखा होगा, कभी कभी नहीं, आप हमेशा ही देखते हो कि जैसे जो हमारी जिसमें बैंक वैंक की वेबसाइट्स वगैरह होती हैं, जैसे SBI वगैरह की, है ना, तो इनके अंदर जब हम ओपन करते हैं तो HTTPS लिखा होता है, ना कि HTTP लिखा होता है। तो जो स्पेशली जिसके ऊपर बैंक वैंक के काम होते हैं, पैसों का लेन देन होता है, तो वैसी वेबसाइट्स के आगे HTTPS लगा होता है। हाँ, ये U4GA, देखो बच्चा, एक्चुअली ना मेंटी में मेरा एक्सपीरियंस ना यार कुछ अच्छा नहीं रहा अगर सच कहूँ तो। मैं मेंटी रखने की बजाय ना तुम्हारी Special Class रख लूँगी, 10 रख लूँगी, पर मेंटी मत रखवाओ यार। <laughs> ठीक है, एक्चुअली मेंटी मैंने ना टर्म 1 के टाइम पर रखा था, तो मेरा कुछ एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था। एक्सपीरियंस अच्छा इसलिए नहीं था क्योंकि हमारे क्वेश्चन बहुत बड़े बड़े होते हैं, है ना, मेंटी में छोटे छोटे क्वेश्चन जाते हैं एंड आप एक्सप्लेन भी नहीं कर पाते हो उसको क्योंकि स्क्रीन पर पेन नहीं चलता है, है ना।
हाँ ठीक है, तो इसलिए मैं फिर उस एक बार मैंने क्लास रखी उसकी, और फिर मैंने उसके बाद में सोचा कि नहीं हम उसको स्पेशल पर ही रखते हैं जब भी पोल वाली क्लास होगी। ठीक है, तो पोल वाली क्लास होगी ना तो आप उसके अंदर आ सकते हो। और जो मेरी डेली होती है बच्चा, कब? 5:30 बजे। आप चिंता मत करो, हम बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं। ठीक है, तो ये मेरी क्लास डेली 5:30 होती है और रात को 9:30, 9:45 पर, सॉरी 9:45 पर। ठीक है, हाँ स्टैक ना एक्चुअली स्टैक को मैंने अलग रखा है इससे 15 डेज से, तो स्टैक ना मैंने करवा दिया है आपको। इकोनॉमिक्स ऑन टिप्स चैनल जानते हो ना आभा? अदरवाइज आप क्या करना, यूट्यूब पर टाइप करना क्या स्टैक क्लास 12th Python या कुछ भी बाय Lovejeet Arora, तो आपको मिल जाएगा। ठीक है, उसको मैंने वन शॉट के अंदर करा रखा है स्टैक को, उसमें मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस भी करा रखे हैं स्टैक्स के अंदर। ठीक है, चलिए अब देखिए यहाँ पर हो रहा है क्या, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। बच्चा फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, तो मैंने फिर से आपको बताया कि इसमें सिर्फ आपके पास में ओवरव्यूज हैं। तो देखिए अब इसकी डेफिनेशन आपको इतनी सी ध्यान में रखनी है कि जब हम एक फाइल दूसरी जगह किसी दूसरी फाइल को हम शेयर करते हैं, मतलब एक फाइल को हम दूसरी, मतलब मैं कह लो कि इसमें मुझे इंटरनेट से डाउनलोड करनी है या मुझे वहाँ से वहाँ पर अपलोड करनी है, तो फाइल जब जाती है तो ये हमारा किसके थ्रू हो रहा है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल के थ्रू है जो हो पा रहा है। ठीक है, तो इसके अंदर जो यूज़ होने वाला हमारा मैंने सॉफ्टवेयर तो नहीं बोल दिया, प्रोटोकॉल। ठीक है, तो प्रोटोकॉल हमारा कौन सा है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है। ठीक है, क्राइम्स वगैरह आपके सिलेबस में है ही नहीं इस साल। ठीक है, चलिए, मतलब कहने का कि अगर मैंने क्लाइंट यानी कि मेरे सिस्टम से मैंने जो है रिक्वेस्ट किया, अभी रिक्वेस्ट मेरी यहाँ पर गई, तो मैं अब रिक्वेस्ट कर रही हूँ यानी कि मेरी फाइल मेरे पास में जो है अपलोड हो रही है। फिर अगर मैं उसको डाउनलोड करूँगी तो ये सारी चीज़ें FTP file transfer protocol के थ्रू हो पा रही हैं। अब ये हमारा मेन एक TCP/IP protocol है और ये एक आप कह लो कि जनरल प्रोटोकॉल्स के अंदर से एक आता है। ठीक है, TCP/IP इनका जो, इसको समझने के लिए आप ऐसे समझो या कि भाई दो जने हैं, ठीक है, एक तो पोस्टमैन है और इस पोस्टमैन के पास में ना बहुत सारी चिट्ठियां हैं। ठीक है, बहुत सारी चिट्ठियां इसके थैले में चिट्ठियां ही चिट्ठियां भर रखी हैं यहाँ पर इसने, हाँ ठीक है। अब इसको ना पता नहीं है, एड्रेस नहीं पता कि कौन सी चिट्ठी इसने कहाँ भेजनी है। तो होगा क्या, इसके पास में इसका छोटा पार्टनर है, ठीक है, उसको सबके एड्रेस पता है कौन सी चिट्ठी कहाँ जानी है। तो अब इनके पास में ऐसे है कि ये पूरा गांव है, इसमें काफ़ी सारे घर हैं, ठीक है, अब सब घरों को इन्होंने चिट्ठियां देनी है। ठीक है, अब इसको, इसके पास चिट्ठियां हैं, इसके पास एड्रेस है, अब ये जो कहानी है इसको आप समझो कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रही हूँ। वही चीज़ यहाँ पर है। यहाँ पर हमारे पास में चिट्ठी नहीं, क्या होगा कि हम अगर एक मैसेज भेजते हैं ना बच्चा, एक जगह से दूसरी जगह पर, हमने ये मैसेज बनाया, अब मैंने ये दूसरे कंप्यूटर पर भेजना है, तो ऐसे में क्या होगा कि आपका मैसेज एक साथ नहीं जाएगा, आपका मैसेज क्या होगा, टुकड़ों में डिवाइड होगा। उन टुकड़ों को हम पैकेट्स बोलते हैं। तो यानी कि पैकेट्स में आपका मैसेज है जो डिवाइड हो गया। जैसे कि ये पूरा मैसेज था, अब इसके क्या बन गए जी, पैकेट्स बन गए। अब ये अलग अलग रूट से होता हुआ आपके डेस्टिनेशन के सर्वर पर पहुंचेगा। अब जैसे ही डेस्टिनेशन के सर्वर पर पहुंचा, ये जो काम हो रहा है किसके थ्रू हो रहा है, बेसिकली जो मैं आपको बता रही हूँ, ये टीसीपी के थ्रू हो रहा है। और एड्रेस का पता करना किसके थ्रू हो रहा है जी, आईपी के थ्रू। यानी कि हर एक जो पैकेट है वो कहाँ पर जाना है, ये इसके साथ में आईपी, इसका आईपी एड्रेस अटैच होगा, यानी कि ये कहाँ से आया है और कहाँ पर इसको हमने आगे फर्दर भेजना है, कौन से सर्वर पर है जो ये जाएगा, मतलब कौन से जो है सिस्टम के थ्रू इसकी रिक्वेस्ट हो रखी है कहाँ पर भेजने के लिए। तो क्या होंगे, ये सारा मैसेज आपका बच्चा पैकेट्स के अंदर डिवाइड होगा। वो पैकेट्स अलग अलग रूट से होते हुए होते हुए होते हुए आपके डेस्टिनेशन के सर्वर पर पहुंच जाएंगे। अब जो टीसीपी प्रोटोकॉल है ना, वो दोबारा से आपके सारे मैसेज को क्या कर देगा, रीअसेंबल कर देगा। तो सारा मैसेज आपका रीअसेंबल हो गया उसी फॉर्म में जिस फॉर्म में भेजा गया था, और वो फिर यूजर को दे दिया जाएगा या सामने डेस्टिनेशन को दे दिया जाएगा। ठीक है, तो ये काम बिल्कुल वैसे ही हुआ कैसे, जैसे इन्होंने चिट्ठियां देनी थी। अब इसके पास में चिट्ठी थी लेकिन इसके पास में एड्रेस था, तो अब चिट्ठी एड्रेस चिट्ठी एड्रेस करते करते सारे घरों को चिट्ठी मिल गई। वही चीज़ यहाँ पर है, आपका जो मैसेज है वो पैकेट्स में डिवाइड है, लेकिन टीसीपी का काम तो हो गया पैकेट्स में डिवाइड करने का। अब आईपी जो प्रोटोकॉल है उसके पास में सबका आईपी एड्रेस है कि कौन सा पैकेट किधर जाना है, क्योंकि ऐसे में तो बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट कर रहे होंगे, इतने सारे पैकेट्स होंगे। ठीक है, तो इस वजह से जो है मैंने आपको ये वाला एग्जाम्पल दिया। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर देखो, ये जितने भी पैकेट्स हैं वो अलग अलग रूट से होते हुए होते हुए रिसिपिएंट तक पहुंचते हैं। अंकित कुमार, क्लास को शुरू से देख लो, ठीक है, क्लास को शुरू से देख लो। Okay, so TCP/IP protocol, communication between two computers on internet is done using कौन सा प्रोटोकॉल आपका, TCP/IP protocol. अब TCP/IP protocol में देखो इसने ना लिमिट भी लिख रखी है, ठीक है, एक बार आप ये चेक जरूर कर लेना अपनी बुक से, ठीक है, क्योंकि मैंने इसको अपनी पुरानी बुक से मैंने इसको लिया था, ठीक है, तो आप यहाँ पर इसको चेक कर लेना। बाकी देखो इसके पैकेट्स में डिवाइड हो गया, सारे के सारे जो पैकेट्स बन गए आपके पूरे मैसेज के, है ना। तो each packet is independent and has the address of sender और डेस्टिनेशन का, मतलब कहाँ से आया है कहाँ को जाएगा, ये एड्रेस उसके ऊपर होता है।
ठीक है। अब ये अलग अलग रूट से होता हुआ डेस्टिनेशन पर पहुंच जाएगा, ठीक है। अब डेस्टिनेशन पर जब पहुंचेगा तो वहां पर जाकर के उसी फॉर्म में रीअसेंबल होगा जिस फॉर्म में भेजा गया। अगर मान लीजिए बीच में से कोई पैकेट मिस हो जाता है, जैसे कभी कभी होता नहीं है कि हमें किसी ने कोई मैसेज भेजा, हमें वो मिला ही नहीं, तो जब वो मिला नहीं तो that means बीच में कुछ गड़बड़ हुई होगी। तो ऐसी अगर गड़बड़ होती है तो हमें उस मैसेज को दोबारा भेजना पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ पर आगे देखते हैं सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो यानी कि नाम काम को बयान कर रहा है, यानी कि मेल हमारी ट्रांसफर करने के लिए यूज में आ रहा है, ठीक है। तो ये जो प्रोटोकॉल है ये हमारा कुछ इस तरीके से यूज होता है, जैसे कि ये सेंडर है, बिल्कुल, ये रिसीवर है, यानी कि मान लो ये हम हैं और ये हमारे दोस्त हैं, ठीक है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, कोई मेल भेजनी है, ठीक है, कोई ऐसी हमने मेल भेजनी है। अब मैं क्या करती हूँ, यहाँ से मैं कोई भी मेल सेंड करूंगी। अब यहाँ पर SMTP जो प्रोटोकॉल है ना उसके थ्रू मेल भेजी जाएगी, मतलब वो यूज हो रहा है यहाँ पर सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल का यूज हो रहा है जब मैं किसी को मेल सेंड कर रही हूँ। अब उसके सर्वर पर पहुंचेगी तो भी हमारे सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल का यूज हो रहा है। लेकिन जैसे ही उसके सर्वर पर मेल पहुंची, अब उसके पास जब रिसीव करना है ना, तो यहाँ पर POP3 और IMAP दो प्रोटोकॉल्स यूज हो रहे हैं। POP3 का मतलब होता है थर्ड वर्जन, मैं इसको आगे बताऊंगी भी। तो 3 का मतलब है थर्ड वर्जन। और बेसिकली हो क्या रहा है इस पॉप के अंदर, पॉप के अंदर बेसिकली ये हो रहा है कि आपके पास में POP3 के अंदर ये चीज़ होती है कि जैसे आपके सर्वर पर यहाँ पर मेल पहुंची, तो अब क्या होगा, सर्वर पर जैसे ही मेल पहुंची तो बेसिकली जैसे ये इसके पास में लोकल सिस्टम है, ठीक है। अब क्या होगा, सर्वर से जैसे ही इसके सिस्टम में डाउनलोड हो गई, ठीक है, मतलब ये ऑफलाइन था कुछ देर के लिए, ऐसा नहीं होता कभी कभी हम व्हाट्सएप पर किसी को मैसेज भेजते हैं तो सामने वाला ऑनलाइन नहीं है, ठीक है, सामने वाला ऑनलाइन नहीं है तो उसके पास मैसेज नहीं जाता, तो जब वो ऑनलाइन हुआ तो फटाक से उसके सिस्टम में मैसेज पहुंच गया। वही चीज़ यहाँ पर है कि ये बंदा अभी ऑनलाइन नहीं है, ठीक है, इसने सिस्टम बंद कर रखा है, तो उसके सर्वर पर पड़ी है, जैसे ही वो सिस्टम से कनेक्ट होगा तो वो फटाफट से डाउनलोड हो जाएगी उसके सिस्टम के अंदर। अब यहाँ पर जैसे ही लोकल सिस्टम पर डाउनलोड हुई ना, तो POP3 के अंदर क्या होगा कि वो सर्वर से भी डिलीट हो जाती है। लेकिन IMAP के केस में वो सर्वर पर भी रहेगी और वो आपके लोकल सिस्टम पर भी रहेगी। तो क्या होगा कि अगर मान लो मैं आज चंडीगढ़ में हूँ और मेरा लोकल सिस्टम कोटा में पड़ा हुआ है, तो ऐसे में क्या होगा, तो ऐसे में देखो क्या होगा, हमारे पास में हम तो इस लोकल सिस्टम के ऊपर ही डिपेंड होकर के रह गए। तो जैसे आउटलुक वगैरह आपका एग्जाम्पल आपने देखा होगा कि जैसे आप आउटलुक से ऑन होते हो उससे, तो आपके पास में सारी मेल्स धड़ाधड़ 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 आकर के आपके उसमें स्टोर हो जाती हैं, ठीक है। चलिए, अब यानी कि मेल भेज रहे हैं तो सिंपल मेल, और वापस आ रही है तो आपके पास में IMAP और मतलब डाउनलोड हो रही है सर्वर से डेस्टिनेशन के पास में।
ठीक है। तो POP3 हमारा, ये 3 का मतलब थर्ड वर्जन है। ये कुछ ज़्यादा हो गया <laughs> ये कुछ ज़्यादा हो गया। हाँ, वायलेंस वायलेंस वायलेंस, <laughs> है ना, I don't like violence. <laughs> तो देखिए अब यहाँ पर आपके पास में, यार लाइक कर दो अगर तुम्हें इतनी अच्छी लग रही है क्लास तो, ठीक है। हाँ मतलब हम कभी कहते नहीं है तो तुम लोग लाइक करते ही नहीं हो यार, ऐसे मत किया करो यार, ठीक है। हाय श्रेया, नहीं श्रेया नहीं है, श्राव्या है, ठीक है। तो देखिए कहता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल वर्जन 3, तो ये मैं आपको बता चुकी हूँ अभी, ठीक है, कि ये सारा इसका पॉप का भी बता चुकी हूँ, जैसे कि इस जा रहे हैं आपके मैसेज, मेल जा रहा है, मेल जा रहा है, तो POP3 और IMAP, ठीक है। तो इस जब ये देखेगा तो ये प्रोटोकॉल्स यूज़ हो रहे होंगे, ठीक है। बेसिकली मैंने इन तीनों के बीच में यहाँ पर अंतर बता रखा है, ठीक है, इन बीच तीनों के बीच में अंतर बता रखा है। सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ठीक है, तो जो मैसेज भेजने के टाइम पर हो रहा है वो ये वाला हमारा है, और रिसीविंग के टाइम पर, डाउनलोडिंग के टाइम पर कौन सा हमारा, ये वाला POP3 हो गया और हमारा IMAP, ठीक है। इसमें बहुत सारे फीचर्स होते हैं इंक्लूडेड POP3 से भी ज़्यादा, ठीक है, POP3 से ज़्यादा इसके अंदर फीचर्स इंक्लूड होते हैं और इसके अंदर नहीं होते हैं। इसमें हमारी जो मेल है वो हमारे लोकल सिस्टम पर रहेगी और उससे डाउनलोड डिलीट हो जाएगी, इस वजह से ये वाला आप कह लो कि IMAP के अंदर ये चीज़ नहीं होती है, ठीक है। तो वो हमारी ईमेल कहाँ पर है, सर्वर पर भी स्टोर होकर के रहती है, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ पर रिमोट एक्सेस प्रोटोकॉल की बात करेंगे, जिसको हम लोग टेलनेट प्रोटोकॉल बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल आप बच्चों ने देखा होगा कैसे कि जैसे लॉकडाउन अचानक से शुरू हो गया था, तो आपके पापा का ऑफिस जो है, जो ऑफिस का कंप्यूटर है वो वहीं पर पड़ा है, अब पापा घर पर है, अब क्या करें, ऑफिस वाला कंप्यूटर कैसे यूज़ करें। तो आपने देखा था या फिर आपने यूज़ भी किया होगा, आपके टीचर्स ने बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स डाउनलोड करवाए होंगे, क्योंकि हमने करवाए थे, है ना। तो देखो क्या था कि भाई अगर मान लीजिए मेरा सिस्टम कहीं और है, दूसरा सिस्टम कहीं और है, तो मैं इस सिस्टम को रिमोटली एक्सेस करना चाहती हूँ, समझे कि नहीं, मैं इस सिस्टम का यूज़ करना चाहती हूँ कहीं और बैठ करके। चलिए मान लो मेरा ये लैपटॉप ख़राब हो जाता है, ठीक है, अब मैं क्या करती हूँ, मैं फ़ोन करती हूँ इसकी कंपनी को, HP company को, कि भाई मेरा लैपटॉप ऐसे ऐसे ख़राब हो गया। तो अब वो क्या करेंगे, वो सबसे पहले ऐसे कहेंगे कि मैम आप एनी डेस्क या फिर टीम व्यू पर उसके थ्रू हमें थोड़ा एक्सेस दे दो। तो सॉफ्टवेयर के अंदर जो भी होंगी, अगर कोई भी प्रॉब्लम होगी तो वो वहीं से देख करके सेट कर देंगे, लेकिन अगर हार्डवेयर में होगा तो ऑफकोर्स उनको घर पे आना पड़ेगा। तो यानी कि उन्होंने क्या किया, वहाँ पर बैठे हुए हैं, मैं यहाँ पर बैठी हूँ, तो मेरे सिस्टम को क्या किया, रिमोटली एक्सेस कर लिया।
मेरे सिस्टम को क्या किया, रिमोटली एक्सेस कर लिया, ठीक है। तो अभी क्या होता है कि जैसे मैंने अगर उसको टीम व्यूवर को डाउनलोड किया तो वो मुझे एक अपना एड्रेस देगा, मैं वो एड्रेस सामने वाले को बताऊंगी, अब वो सामने वाला उस सॉफ्टवेयर में फिल करेगा और फिर उससे जो है कनेक्ट हो जाएगा। तो ये जो चीज़ हो पा रही है ना रिमोटली एक्सेस करने वाली, इसके पीछे भी प्रोटोकॉल काम है जो कर रहा है। और वो प्रोटोकॉल आपका कौन सा है जी, टेलनेट प्रोटोकॉल है, राइट। सो ये वाली चीज़ हो गई। अब हम यहाँ पर point to point, point to point protocol, जैसे triple P protocol, point to point protocol that enables the communication and data transfer between two nodes. So दो नोड्स के बीच में, ठीक है, डायरेक्टली हमारा ट्रांसफर हो रहा है, तो ये हमारा पॉइंट टू पॉइंट, ठीक है, सामने टू सामने। अब चलिए हम ट्रिपल डब्ल्यू की डेफिनेशन देखते हैं। Triple W stands for world wide web, that is also known as web. देखिए अब इसको जो इन्वेंट किया था शख्स का नाम टिम बर्नर ली है। W W with the internet allows, जो इसके थ्रू मतलब जितनी भी हमारी वेबसाइट्स हैं ना, आप कह सकते हो एक तरीके से उसका जाल है। आप देखो ना वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है, सो वेब का जाल है ये, ठीक है। तो यहाँ पर these websites, जितनी भी वेबसाइट हमारी अगर कोई भी आप डाउनलोड करते हो, अगर आपने देखा है तो उसके अंदर क्या होता है, कोई टेक्स्ट होता है, कहीं पर कोई वीडियो होती है, कोई एनिमेशन होता है, कोई ऑडियो साउंड, कुछ भी ऐसा होता है किस वेबसाइट्स के ऊपर, है ना। तो बिल्कुल हमारी वेबसाइट्स के ऊपर यही सारी चीज़ें तो होती हैं, टेक्स्ट कह लो आप, कोई भी इमेज कह लो, कोई भी साउंड कह लो, सारी चीज़ें। सो कह सकते हो कि it is a collection of websites या फिर वेब पेजेस का, वेब पेजेस का स्टोर्ड इन वेब सर्वर, ठीक है। तो ये कलेक्शन हो गया किसका, हमारी वेबसाइट्स का या फिर वेब पेजेस का, जो कि स्टोर होती है कहाँ पर, एक खेत में। खेत का नाम क्या है, वेब सर्वर है। यहाँ पर सीधी सी भाषा में आपको समझा दिया, और यहाँ पर आपको वेब सर्वर का मतलब भी समझ में आ गया कि वेब सर्वर यानी कि मान लो एक खेत है, ठीक है, उसमें बहुत सारे मान लो खेत कह लो या फिर कुछ भी फील्ड कह लो, है ना, तो उसके बहुत सारे घर बने हुए हैं, ठीक है। तो घर यानी कि उनको जगह ले रखी है उन्होंने, खरीद रखी है। तो वैसे ही ये जो हमारा वेब सर्वर है, इसके अंदर वेबसाइट्स हैं जिन्होंने स्पेस लिया हुआ है, ठीक है, तो वो अपनी वेब होस्टिंग करा रहे हैं, यहाँ पर उन्होंने स्पेस है जो लिया हुआ। तो बस, तो ये सारे का सारा जो जाल हो गया हमारी वेबसाइट्स का, ये सारा का सारा क्या है, ट्रिपल डब्ल्यू ही तो है। इसको जो सबसे पहले जिस शख्स ने आप कह लो कि बताया था या जिसने हमें इसके बारे में बताया या इन्वेंट किया, तो वो हमारे, उनका नाम है टिम बर्नर ली, 1989 के अंदर। ABCD। बच्चा आपका कोर्स ऑलरेडी चल रहा है, ठीक है, हम लोग ना 2 अप्रैल से आपका कोर्स ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं, लेकिन वो कोर्स मेरा कल 25 तारीख को ख़त्म हो चुका है, यानी कि मैंने आपको वर्किंग विद फंक्शन पढ़ा दिया है। अब मैं आपके साथ में पाइथन रिवीजन टूर लेकर के आ रही हूँ, ठीक है। और पाइथन रिवीजन टूर आपका आ रहा है 1 तारीख से।
ठीक है, पाइथन रिवीजन टूर आपका आ रहा है 1 तारीख से। नाम फिर से बोलो। अब HTML, XML, ठीक है, दोनों के बीच में अंतर देख लो। सबसे बड़ा अंतर नाम का, हाइपर टेक्स्ट एक्सटेंसिबल। ये खुद इतने इंपॉर्टेंट नहीं है जी जितने इनके नाम इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जितने इनके नाम इंपॉर्टेंट, मतलब फुल फॉर्म्स इंपॉर्टेंट है। XML की तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, XML की तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है। तो HTML, hyper text markup language, it is used to display the data. देखो देखो बेसिकली अगर मैं इसको वैसे ही ओवरव्यू में आपको, तो क्योंकि आपके पास इसका कुछ भी प्रैक्टिकल पोर्शन नहीं है, ठीक है, प्रैक्टिकली आपको इसमें से कुछ भी नहीं करना है, ना इसके अंदर से करना है ना आपको इसके अंदर से करना है, आपको जस्ट खाली इनका अंतर आ सकता है। देखो ये दोनों जो है ना, ये दोनों गेम्स हैं किसका, टैग्स का। दोनों किसका गेम्स है, टैग्स का। अगर आपको टैग्स पता है तो आपको लैंग्वेज पता है, नहीं तो नहीं पता। खैर हमको तो लैंग्वेज भी नहीं सीखनी है। तो ये हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जो कि डिज़ाइन करती है किसको, आपके वेबसाइट्स के कंटेंट को। जो भी वेबसाइट के ऊपर आप जितने भी डिज़ाइंस देखते हो वो सारे के सारे HTML के थ्रू ही हो रखे होते हैं। ये जो हमारी आप कह लो कि XML है, एक तरीके से इसका जो यूज़ हो रहा है ना वो डेटा के बेस पर हो रहा है, मतलब डेटा के ऊपर ये बेसिकली काम है जो कर रही है, उसको स्टोर, उसको कैरी करना, उसको एक्सचेंज करना। इसके जो कोड्स, जो टैग्स होंगे वो सारे के सारे पहले से बने होंगे, जैसे तुमने कभी यूज़ किया हो HTML, head, ये सारे। अब इनको खोलना भी पड़ता है, बंद भी करना पड़ता है यहाँ पर, ठीक है। अब ये वाली जो लैंग्वेज है ना, इसमें कभी आपने ऐसे देखा होगा कि आपने HTML ऐसे लिखा तो दूसरे केस में आपने ऐसे लिख दिया, तो दोनों में कोई अंतर नहीं है, यानी कि ये केस सेंसिटिव लैंग्वेज नहीं है। लेकिन आपकी जो एक्सटेंसिबल है वो एक केस सेंसिटिव लैंग्वेज है। इसकी जो एक्सटेंशन होती है वो भी क्या होती है जी, .xml होती है। इसकी एक्सटेंशन .htm और .html होती है। आपको प्रैक्टिकली कुछ भी लिख के नहीं आना है इसके अंदर। चलिए, आपको प्रैक्टिकली इसके अंदर कुछ भी नहीं लिख करके आना है, जस्ट आपको मैंने अंतर बता दिया। डोमेन, अगर डोमेन की बात करते हो तो यहाँ पर यस बच्चा क्या प्रॉब्लम है पूछ सकते हो तुम, क्या प्रॉब्लम है पूछ सकते हो। अरे मेरे पास ये बंद कैसे हो गया? लाइक कर दो यार अगर तुम लोगों को समझ में आ गया तो। <laughs> ठीक है, लाइक कर दो यार अगर समझ में आ गया लेक्चर तो।
मुझे पता था क्रेजी क्रेजी बात करने वाला है, है ना, इसीलिए तुमने परफेक्ट नाम रखा है अपने लिए। ओके, तो देखिए हम डोमेन्स की बात कर रहे थे, तो डोमेन यहाँ पर क्या है कि होगा क्या कि हम लोगों को अगर किसी भी कंप्यूटर के साथ में कम्युनिकेट करना है, ठीक है, अगर मुझे मान लो कोई वेबसाइट्स ओपन करनी है, कुछ भी ऐसा मुझे वेब ओपन करना है, किसी वेबसाइट से मुझे कुछ भी सर्च करना है, है ना, तो अब क्या होगा कि सबके क्या होंगे भी आईपी एड्रेस होंगे। तो अब यहाँ पर सबके जितने भी आईपी एड्रेस होंगे वो बड़े बड़े मुझे अब याद करने में बड़ी दिक्कत आएगी। तो यहाँ पर क्या है कि उनके प्लेस पर वो हमें याद रखना इम्पॉसिबल सा है, ठीक है, that is very difficult कि रिमेंबर रख पाना क्या आईपी एड्रेसेस को। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, हमने यहाँ पर जो है उनको एक डोमेन नाम दे दिया, ठीक है, तो उनके डोमेन को याद रखना ईजी हो जाएगा। तो जैसे हमारे पास में एक डोमेन है जैसे cbse.nic.in, तो ये हमारा एक डोमेन हो गया। ऐसे ही आप कह लो कि उस कंपनी की पहचान हो गया एक तरीके से वो डोमेन, और वो दुनिया में क्या होगा, यूनिक होगा, जैसे आईपी एड्रेस यूनिक होता है, ठीक है। तो ये प्रॉपर आप आईपी सॉरी इसके अंदर यूआरएल के अंदर लिखते हो। यूआरएल यानी कि आपका यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, जो कि आप अपने ब्राउज़र के जो है एड्रेस बार उसके ऊपर लिखते हो http/ और www.xyz.com, ठीक है। तो उसके अंदर वो जो नाम XYZ है, जैसे cbse.nic है ना, तो ये हमारा क्या हो गया, यहाँ पर एक डोमेन हो गया, ठीक है, यानी कि उसका प्रॉपर एक जो नाम उसको असाइन हो रखा है उस प्रॉपर एक आईपी एड्रेस को, क्योंकि वो याद रखना तो बड़ा मुश्किल है। अगर आप मान लो एक गांव में रहते हैं, उस गांव में सब घरों के नाम न्यूमेरिकल में है, 15-15 लेटर उसके अंदर है, 10-10 लेटर है उसके अंदर, ठीक है, तो अब वो हमारे लिए मुश्किल हो गया। लेकिन अगर हम वहीं कह दें कि XYZ घर है, ये मन्नत है, ये वाला घर है, ये वाला घर है, तो वो हमारे लिए याद होना ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो आप ऐसे याद करो इसको। चलिए अब मैंने आपको बता दिया, वैसे भी इसमें ज़्यादा डिफिकल्ट चीज़ें हैं नहीं। तो देखिए डोमेन्स के अंदर आपके पास में बेसिकली कितने पार्ट्स होते हैं, जैसे इसने यहाँ पर बताया है cbse.nic.in, इन जो है इसके अंदर वो प्राइमरी डोमेन है, NIC है सब डोमेन किसका, इन का, और CBSE है जो इसमें वो सब डोमेन ऑफ NIC है, ठीक है। इतनी टफ चीज़ें नहीं है, ऑफ कोर्स चीज़ें टफ होती हैं जब हम उसको पहली बार देखते हैं, ठीक है। 4-5 बार इसको देखोगे आपको वैसे चीज़ें याद रह जाएंगी। इजी तरीका मैं यहाँ पर बता देती हूँ, क्या .com, .edu ये जितने भी हैं आपके जनरल डोमेन, ठीक है, तो इनको इनकी फुल फॉर्म्स वगैरह याद रख लेना। वैसे कभी पेपर में आती नहीं है, बट फिर भी 35 का पेपर आ रहा है तो छोटी से छोटी चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इस वक्त। सो ये कंट्री स्पेसिफिक डोमेन्स हो गए, राइट। आपने देखा होगा कई कई बार के कईयों के पीछे .in लिखा होता है, कईयों के आगे .com लिखा होता है, ये हम ज़्यादातर देखते हैं। बाकी AU हमें पता ही नहीं था, है ना, हमने कभी देखा भी नहीं होगा, अगर देखा भी होगा तो हमने ऐसे नोटिस भी नहीं किया होगा। तो CACHNZ ये सारी कंपनी बेस्ड हो गए, कंट्री बेस्ड हो गए, सॉरी, ठीक है।
हाँ, इन मीन्स इंडिया। ओके, तो अब यहाँ पर देखिए आपका यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ये URL, इसकी फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा का पूरा एड्रेस, ठीक है। तो ये पूरा जो एड्रेस हो गया HTTP से लेकर के आखिर तक, वो सारा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है जो आपके ब्राउजर की एड्रेस बार के ऊपर हम लोग फिल करते हैं, ठीक है। अब वेबसाइट एक बुक जैसे कलेक्शन है किसका, पेजेस का, वैसे ही एक वेबसाइट किसका कलेक्शन है, वेब पेजेस का, ठीक है। Web page of course HTML वगैरह के अंदर जो बनते हैं, ठीक है। वेबसाइट is a collection किसका, वेब पेजेस का, बिल्कुल। अब मैंने वही चीज़ आपको बताई कि हम अपने ब्राउज़र से रिक्वेस्ट करेंगे हमारे सर्वर को, ठीक है। तो हमारे सर्वर के थ्रू हमारे सारे वेब पेजेस, हमारी सारी वेबसाइट्स हैं जो आएंगी, ठीक है। चलिए, अब कुछ इस तरीके से आप कह लो कि इसके अंदर बहुत सारे लिंक्स हैं जो बने हुए हैं, जैसे ये हाइपर लिंक है, ये हाइपर लिंक है, ये हाइपर लिंक है। यहाँ पर क्लिक करके हम किसी और पेज पर चले जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर दो तरीके से वेबसाइट्स होती हैं, एक होती है जी स्टैटिक और दूसरी होती है जी डायनामिक। स्टैटिक वेबसाइट्स की अगर आप बात करोगे तो स्टैटिक वेबसाइट्स के अंदर बेसिकली क्या होगा कि जैसे तुमने आज इस वेबसाइट को ओपन किया है, तो अगर मान लो तुम 15, 20, 50, 3 महीने, 4 साल के बाद ओपन भी करते हो ना, तो भी उनके अंदर वही कंटेंट रहता है। तो यानी कि वो स्टैटिक है, वो बदल नहीं सकती, ठीक है। इनका इंटरेक्शन सर्वर के साथ में नहीं होता। लेकिन जैसे मैं तुम्हें डायनामिक बताऊंगी तो तुम्हें मतलब समझ में आ जाएगा। डायनामिक का मतलब ये होता है बच्चा कि जैसे हम IPL का मैच देखते हैं, आपने गूगल ओपन किया है ना, तो गूगल पर आपने वेबसाइट वगैरह का नाम डाला तो क्या होगा, आपने किसी वेबसाइट को देखा, अच्छा इसके अंदर आपको करंट का बता रहा है अभी अभी, अच्छा अभी ये बॉलर आ रहा है, इसने बॉल इतनी फेंक दी है, इतना ये आउट कर चुका है, तो वो क्या हो गई वेबसाइट्स, वो डायनामिक होगी। और आजकल जितनी भी आप ऑलमोस्ट देखोगे ना, सारी की सारी डायनामिक ही हैं। लेकिन स्टैटिक यानी कि जिसके अंदर आज भी डेटा वही है, कल भी वही होगा और वैसे ही वो फोटो लगी हुई है। तो इसमें जब भी आपको चेंज करना है ना, उस वक्त क्या करना पड़ेगा भाई, जिसने उस वेबसाइट को बनाया है हमें उसी से कांटेक्ट करना पड़ेगा, वो ही है जो उसको अंदर चेंज कर सकता है, क्योंकि इसका कोई भी कनेक्शन सर्वर के साथ नहीं होता। बट यहाँ पर हम चेंज कर सकते हैं, मतलब चेंज हो जाता है यहाँ पर, ठीक है। जैसे हमारे IPL का रिजल्ट हो गया या वेदर फोरकास्टिंग वगैरह जो भी वेबसाइट्स पर हम देखते हैं, क्योंकि वो तो पल पल चेंज होती है, ठीक है, बिल्कुल। अब वेब पेज आपको बता दिया, वेब पेज जो हमारे इसमें हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज के अंदर बनते हैं, ठीक है। इसके अंदर हम सारी वीडियो, ऑडियो, कुछ भी ऐसे ही कलेक्शन हमारा पूरा का पूरा क्या हो जाती है, वेबसाइट हो जाती है, ठीक है। जैसे हमारी एक एक पेज करके हमारी एक किताब बनती है, वैसे ही हमारी एक एक करके वेब पेज बन के हमारी वेबसाइट बनती है। वेब ब्राउज़र क्या हो गया, अब तुम्हें इंटरनेट यूज़ करना है, ठीक है। अब मान लो तुम्हें कोई कॉपी में कोई कंटेंट लिखना है तो तुम हाथ में थोड़ी ना लिखोगे। What you need, you need a copy for that. अब मुझे खाना खाना है तो थाली चाहिए, मुझे अगर इसमें कंप्यूटर के अंदर मुझे कुछ टाइप करना है तो मुझे नोटपैड की ज़रूरत पड़ सकती है। तो वैसे ही अगर मैं इंटरनेट का यूज़ करना चाहती हूँ, मुझे इंटरनेट एक्सेस करना है, तो यहाँ पर आपके पास में एक सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, कौन सा, हमारा वेब ब्राउज़र। तो ये अलग अलग कंपनीज़ के आते हैं, जैसे कि हम मोजिला फायरफॉक्स का यूज़ करते हैं, गूगल क्रोम का, सफारी हो गया और माइक्रोसॉफ्ट एज वगैरह हो गए, है ना। तो इनका हम लोग यूज़ करते हैं वेब ब्राउज़र्स का, ठीक है। तो ये हमारे पास एग्जाम्पल्स भी दे रखे हैं। अब ना इन्फॉर्मेटिक्स वाले बच्चों को इसके एग्जाम्पल्स भी पूछे जाते हैं, तो आप 4-5 एग्जाम्पल्स ज़रूर करके चले जाना, ठीक है। अब सर्वर मैंने आपको पहले ही बता दिया था। सर्वर मतलब एक तरीके से आप कह लो कि एक बहुत ही बड़ा जो है फील्ड है, उसके अंदर जैसे बहुत सारे घर हैं, बहुत सारे घर बने हुए हैं, तो हर घर का एक अपना एक पर्टिकुलर एड्रेस है यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर ये घर और ये आपको एग्जाम्पल क्यों दे रही हूँ, ये इसलिए दे रही हूँ कि ये जो खेत है ना, इसको हमने यहाँ पर दे दिया सर्वर, वेब का सर्वर, यानी कि वेबसाइट्स का सर्वर। तो ये क्या करता है, ये स्टोर करके रखता है किसको, आपके वेब पेजेस, वेबसाइट्स वगैरह को इंटरनेट के ऊपर। जैसे इसके एग्जाम्पल्स हैं, अपाचे हो गया, IIS यहाँ पर दे रखा है एग्जाम्पल, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, जैसे मैंने अगला ही टॉपिक हमारा वेब होस्टिंग का है। होस्टिंग मतलब मेरे को अब अपनी वेबसाइट मैंने अपने कंप्यूटर पर बना के रख ली, अब मैं दुनिया जहान को वह वेबसाइट दिखाना चाहती हूँ। मेरे कंप्यूटर में वो वेबसाइट है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि वो दुनिया जहान में दिखाई दे, मतलब मैं उसको लाइव करना चाहती हूँ अब पूरी दुनिया के लिए, ठीक है। अब ऐसे में हमें ऑफ कोर्स क्या करानी पड़ेगी, इसकी होस्टिंग करानी पड़ेगी, ताकि वो 24 घंटे रात के 2 बजे भी ओपन करो, सुबह के 3 बजे, मतलब रात के 2 बजे या रात के 3 बजे सुबह, कुछ भी कह लो, है ना। तो कभी भी आप उसको ओपन करो तो वो ओपन हो जाए। तो कहने का मतलब है कि हम अपनी वेबसाइट्स को लाइव करना चाहते हैं, ठीक है। ऑफ कोर्स उसके लिए हमें एक स्पेस खरीदना पड़ेगा सर्वर के ऊपर। तो हम क्या करेंगे, उसको लाइव करने के लिए उसकी होस्टिंग कराएंगे। तो जैसे आप लोगों ने बिग रॉक टीवी पर ऐड देखी होगी या गो डैडी वगैरह की आपने ऐड देखी होगी, तो ये कुछ होस्टिंग कंपनीज हैं, ठीक है, तो जिनकी मदद से हम ये चीज़ कर सकते हैं। बस अब हमारा ये अंतिम टॉपिक जो कि ख़त्म हो चुका है, हो गया है, ठीक है। तो आपके पास में बच्चा नेटवर्किंग के अंदर इतने ज़्यादा टॉपिक्स नहीं है, ठीक है। जितना भी है आपको मैंने स्ट्रैटेजी बता दी कि भाई 5 नंबर में कोई जान नहीं लेने वाले, ठीक है। इसके तो PYQs भी अगर आप करते हो तो भी आपको पूरा का पूरा आपका हो जाएगा नेटवर्किंग। और मैंने इसके दुनिया जहान भर के PYQs आपको प्लस के ऊपर, आपको स्पेशल क्लासेस के ऊपर ऑलरेडी करा रखे हैं और ऑफ कोर्स होंगे भी। कल बच्चा हम लोग 7 बजे वाली क्लास के अंदर क्या करने वाले हैं, PYQs ही करने वाले हैं, ठीक है। तो ये जितनी भी 15 दिन की सीरीज़ है ना, इसको सेव करके रख लेना। एग्जाम्स में ऑफ कोर्स तुम लोग 2x पर चलाने वाले हो, है ना, 13 जून से पहले, 12 जून की रात को, है ना। यस, हम सब के मोबाइल में बहुत ही फास्ट फास्ट बोल रहे होंगे, ठीक है। चलिए, अब आप हमारा भी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो जिसका नाम है tech queen Unacademy. By the way, मैं अगर आपको यहाँ पर बता दूँ, ये चैनल जो हमारा टेलीग्राम का है, आप इसको ज्वाइन करो, इसको ज्वाइन करो, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी, मतलब जितनी भी हमारी अपकमिंग क्लासेस वगैरह हैं। अब मैंने आपको प्लस बता दिया, प्लस के ऊपर ऑफ कोर्स अगर मेरे कोर्सेज की बात करोगे तो worksheet, practice questions, regular classes, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, ठीक है। अपकमिंग मेरे कोर्सेज पैंडाज के ऊपर हैं, Python revision tour, text file, sample paper, ये सारी चीज़ें, ठीक है, ये सारी चीज़ें मुझे पता है टर्म 1 के अंदर क्या हाल हुआ था तुम बच्चों का, है ना। एक दिन में ही तुम लोगों ने पीने की कोशिश की थी, है ना, हाँ, एक दिन में पीने की कोशिश की थी, हाँ। जो हमने एक्चुअली मैंने 7 डे प्लेज कराया था आईपी का, एक दिन में 20,000 व्यूज़ थे, हाँ। तो that means सब के सब उसको एक ही टाइम पे घोट के पी ही रहे थे उस टाइम पर। <laughs> ठीक है, स्पेशल क्लास का टाइम टेबल नोट करो, क्या होगा, मेरी रोज क्लास होती है बच्चा, मेरी रोज क्लास होती है शाम को 5:30 बजे, फ्री क्लास, और 9:45 पर होती है, ठीक है। अब मैं आपको कहूँगी कि यस, आपको ये जो है आपके जो मेरे बैचेस के अलावा भी देखो कितने सारे बैचेस आप लोगों के आ रहे हैं, ठीक है, चल भी रहे हैं। कम्युनिटी टैब पर तुम्हें सारे नोट्स अवेलेबल हैं, तो जाकर के ओपन करो और देखो उसके अंदर कितना अच्छा मटेरियल मैंने पहले से शेयर कर रखा है, ठीक है। और दूसरी चीज़, यहाँ पर आपके पास में एक और सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। इससे बड़ी अपॉर्चुनिटी आपने ना तो कभी सुनी होगी ऑफ कोर्स, ना ही आपको जो है हमने भी नहीं सुनी ऑफ कोर्स, हम कहें तो मेरे को भी एक बार के लिए तो लगा कि अच्छा मैं दोबारा सुनूं कि ये बात सही है कि नहीं है, हमें ही नहीं यकीन हुआ था तो आपको कहाँ से होगा। तो यानी कि बिल्कुल एक लाइफ चेंजिंग अपॉर्चुनिटी, यानी कि इतनी जो अच्छी चीज़ें हैं वो आपको इतने कम प्राइस के अंदर यहाँ पर देखो मिल रही है। यानी कि आप बच्चे हमारे साथ में अगले 45 दिन रचने वाले हो बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि यस 45 दिन जो आप आए हो, ठीक है, ऑफ कोर्स not only 45 दिन, उसके बाद भी, है ना। तो आप 45 डेज को यहाँ पर डिज़ाइन करो प्लस के ऊपर, तो देखो आपको 299 के अंदर इसका सब्सक्रिप्शन मिल रहा है, ये सारी कैटेगरी और ये तारीख तक, यानी कि 30 तक। लेकिन इससे भी सुपर डुपर चीज़ मैं आपको यहाँ पर ये बता रही हूँ कि फ़िलहाल के लिए Unacademy के ऊपर 20% का ऑफ चल रहा है जी, कितने का? 20% का। अब ये जो 20% का ऑफ है ना, ये आपको इस कोड के थ्रू मिल रहा होगा। जी मैम कौन सा? ये कोड है जो कि LA live, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर क्या होगा, आप जैसे ही मेरा कोड एंटर करोगे 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा। मतलब वो पहले से 299 था, है ना। अब हमने तो सोचा नहीं था, लेकिन सोच से भी परे, यानी कि देखो 239 के अंदर आपका कन्वर्ट हो गया। तो 239 के अंदर आपका 45 डेज आपको पड़ रहा है। इससे बेहतर अपॉर्चुनिटी सच में आप अपने आप से पूछिए कि क्या हो सकती है, ठीक है। अब सच में आप डिजाइन करिए इन 45 डेज को, वाकई में तुम्हारी दीवार पर 45 पेज लग जाने चाहिए। तुम्हारे पास दीवार नहीं है, ऑफकोर्स दीवार पर मतलब लगा नहीं सकते, तो कॉपी के अंदर 45 डेज जो डिजाइन करो, ठीक है। एक एक दिन डिजाइन करो कि यस, अगर उसमें से एक भी दिन फॉलो नहीं हो रहा ना, तो आंखों में सच में आंसू आने चाहिए शाम को। समझ में आई चीज़? ठीक है। तो अभी देखिए Unacademy के ऊपर आपके पास में 20% डिस्काउंट सारी कैटेगरीज के ऊपर है, ठीक है। तो इसके ऊपर भी हमारा लग जाएगा 299 वाला 239, but use code LA live, ठीक है। अब देखिए अगर आप CUET वगैरह की प्रिपरेशन या किसी की भी कर रहे हैं तो देखिए इसके अंदर आपका 20% सब कैटेगरीज पर है। बट इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि अगर आप देखिए CBSE 6 to 12 की जर्नी, लॉन्ग जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं, तो भाई इतनी कैलकुलेशन कर सकते हो, ये 24, 18, 12 इतने महीने का जो सब्सक्रिप्शन है और इतने का पड़ रहा है, वो 20% डिस्काउंट से आपको देखो कितना कम में पड़ रहा है। Here also you use this code, that is बच्चा कौन से वाला code? Ma'am LA live code. अच्छा कोई बात नहीं, अगर तुमने सब्सक्रिप्शन लिया है तो तुम्हें तो चीज़ें पता होंगी, ठीक है। चलिए अब हम आपसे लेते हैं अलविदा, और जितने भी बच्चे हैं ऑफ कोर्स सब बच्चे अब आएंगे प्लस के ऊपर, ठीक है। तो यानी कि 299 वाला सब्सक्रिप्शन LA live code के थ्रू बन जाएगा 239, तो क्यों ना आए प्लस के ऊपर, तो क्यों ना आए प्लस के ऊपर, ठीक है। चलिए अब हम लेते हैं आपसे अलविदा, सब बच्चों को बाय बाय। कल शाम को 7 बजे हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे, एंड लाइक कर दो प्लीज, ठीक है। Bye bye, God bless you.